Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed first semester. B.Ed first semester में जो आपका सब्जेक्ट है साइकोलॉजी, यानी कि शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन। ठीक है, आप चाहे लखनऊ यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हो फर्स्ट सेमेस्टर के विद्यार्थी हो, चाहे आप कानपुर यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हो, चाहे आप प्रयागराज यूनिवर्सिटी से B.Ed कर रहे हो, तीनों यूनिवर्सिटीज़ में जो साइकोलॉजी का सब्जेक्ट है कॉमन सब्जेक्ट है। ठीक है, और क्लासेज इसकी कंटिन्यू है, क्लास आपको छः बजे रोज मिल ही जाती है। तीन चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिए गए हैं। आज आपका चैप्टर नंबर फोर रहेगा कक्षा कक्ष परिस्थितियों में व्यक्तिगत भिन्नताएँ, okay, individual differences in classroom situations. प्यारे दोस्तों, व्यक्तिगत भिन्नता क्या होती है? व्यक्तिगत भिन्नता का मतलब यह है कि हम सभी व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न हैं। ठीक है, कोई भी पूरे संसार में दो भी प्राणी ऐसे नहीं है जो एक समान दिखते हो। ठीक है, प्रकृति की संपूर्ण रचना का अवलोकन करने के बाद, ऑब्जर्वेशन करने पर यह क्लियर हो जाता है कि संसार में कोई भी दो प्राणी पूरी तरीके से एक समान नहीं है। प्यारे दोस्तों, भिन्नता, डिफरेंस नेचर का एक स्वाभाविक गुण है और यही रीजन है कि एक ही माता-पिता की जब दो संतानें होती हैं, चाहे वो जुड़वा ही क्यों ना हो, एक ही माता-पिता की दो संतानों में भी पर्याप्त अंतर देखने को हमें मिल जाता है। जो जुड़वा बच्चे होते हैं उनका रंग रूप एक जैसा हो सकता है, शारीरिक बनावट कई बार एक जैसी होती है, उनका फेस एकदम कतई सेम हो सकता है, चाल ढाल एक जैसी हो सकती है। ठीक है, और उसकी वजह से कई बार अनजान व्यक्ति धोखा भी खा जाता है कि कौन इसमें राम है कौन श्याम है, उसके लिए पहचाना कठिन हो जाता है। बाहरिक शारीरिक स्वरूप में समानता होते हुए भी उनकी बुद्धि, मानसिक क्रिया, उनका व्यवहार में भिन्नता पाई जाती है। ठीक है, वहीं पर अगर यही भिन्नता हम बात करें शिक्षा के क्षेत्र में, तो एक ही आयु के दो बच्चों के डेवलपमेंट में पर्याप्त अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। उनके विकास, मान लीजिए अगर दो बच्चे हैं, दोनों बच्चे बराबर दो साल के हैं, एक दिन का भी फर्क नहीं है, उनमें भी आप देख पाएंगे कि डेवलपमेंट किसी में ज़्यादा हो गया है, किसी में कम हुआ है, किसी की मानसिक योग्यता, मानसिक जो योग्यता है वो ज़्यादा है, किसी में कम है। ठीक है, तो ये क्या होता है कि ऊपर नीचे हो जाता है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल बराबर होगा। उनकी शारीरिक वृद्धि में डिफरेंस होगा, उनकी बौद्धिक क्षमता में डिफरेंस होगा, उनकी रुचि में डिफरेंस होगा, उनके व्यवहार में डिफरेंस होगा, सांवेगिक स्थितियों में डिफरेंस होगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं। आइए अब इसको हम प्रॉपर तरीके से समझ लेते हैं। I hope कि आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा।
सामान्य रूप से सभी व्यक्ति समान दिखाई देते हैं, जनरली सभी व्यक्ति मानव हैं, सभी समान दिखाई देते हैं, ठीक है, किंतु उनका सूक्ष्म अध्ययन करने पर ज्ञात होता है कि उनमें परस्पर कुछ अंतर अवश्य है, अंतर जरूर है। कोई भी दो व्यक्ति शारीरिक बनावट, मानसिक योग्यता और व्यक्तित्व के गुणों, गुणों आदि में समान नहीं दिखाई देते, ठीक है। ऐसा नहीं कि फिजिकली बिल्कुल सेम दिखें या उनकी मानसिक योग्यता बिल्कुल बराबर हो या व्यक्तित्व के गुण समान हो, नहीं, डिफरेंस जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। इस प्रकार की भिन्नता में प्रकृति और वातावरण दोनों का हाथ होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एटमॉस्फेयर की वजह से ऐसा होता है, इसमें प्रकृति, वातावरण, इसमें आनुवंशिकता का सम्मिश्रण होता है, जिसकी वजह से ये भिन्नता देखने को मिलती है। एक ही माता-पिता की संतान में शारीरिक बनावट, मानसिक शक्तियों, उनका व्यवहार, शैक्षिक उपलब्धियों में बहुत भिन्नता होती है। भाई उनका व्यवहार, एक बच्चा है जो बहुत ईमानदार है, बहुत जो है कि अच्छा व्यक्ति है, हो सकता है दूसरा चोर डकैत हो, ठीक है, ये भी तो हो सकता है दूसरे का काम सिर्फ चोरी डकैती करना हो, लोगों को मारना पीटना हो, और एक भाई हो जो बहुत ईमानदार, बहुत जो है अच्छा व्यक्ति हो। उनकी शैक्षिक उपलब्धियों में एक पढ़ने में बहुत अच्छा हो, दूसरा पता लगे जो है कि मंदबुद्धि है। तो इस प्रकार की भिन्नता देखने को मिलती है, भले ही एक पेरेंट्स के बच्चे हों। व्यक्तिगत भिन्नता का जो आधार है वो हमने बताया आपको, वंशानुक्रम और वातावरण होता है। वंशानुक्रम का मतलब आपको जो गुण आपके माता-पिता से मिले हैं, वातावरण जिस एटमॉस्फेयर में आप रह रहे हैं, ठीक है, इनका मिश्रण होता है जिस तरीके के आप बन जाते हैं। जैसे जैसा आपको वातावरण मिलता है, जैसा आपको अपने घर परिवार का वातावरण मिलता है, जो चीज़ें आपको घर परिवार में सिखाई जाती हैं, जो गुण आपको पेरेंट्स से मिले हैं, वो सब मिलकर के आपको एक अच्छा इंसान बनाते हैं, या जो भी आप बनते हैं वो उनमें इन दोनों का मिश्रण होता है। प्रत्येक व्यक्ति में कुछ अपनी विशेषताएं होती हैं, हम सभी में विशेषताएं हैं, हम सभी विशेषताओं के कारण ही एक दूसरे से विशेष हैं, भिन्न हैं, जो कि उसे दूसरे से भिन्न व्यक्ति के रूप में प्रेजेंट करती हैं, ये विशेषताएं हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। व्यक्तिगत भिन्नता हालांकि आपने समझ ली है, थोड़ा और समझ लीजिए। और ये जो नोट्स हैं हमारे, ये पेड होते हैं। पेड का मतलब ये होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है और नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में व्हाट्सएप पे कंप्लीट नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। ढेर सारे स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, आप भी पेड कंटेंट के साथ जुड़ सकते हैं हमारे साथ। 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। कंप्लीट नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। ध्यान रहे, नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से किसी भी प्रकार की कॉपी, किताब, क्वेश्चन बैंक, मॉडल पेपर कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं रह जाती है।
व्यक्तिगत भिन्नता या व्यक्तिगत भेद, समझिए पॉइंट को, या व्यक्तिगत भेद का अर्थ एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से रूप में अलग होना, है ना, और रंग में अलग होना। इनका रंग देखिए और इनका रंग देखिए, दोनों में कितना अंतर है, ठीक है। तो रंग में एक दूसरे से अलग हो सकते हैं, रूप में, दोनों के रूप में भी बदलाव है, शारीरिक गठन में बदलाव हो सकता है, विशिष्ट योग्यताओं में या बुद्धि में उनका इंटरेस्ट अलग हो सकता है। किसी की रुचि है डॉक्टर बनना चाह रहा है, कोई वकील बनना चाह रहा है, कोई टीचर बनना चाह रहा है, किसी का स्वभाव बहुत अच्छा है, है ना, कोई बहुत ईमानदार है स्वभाव से, कोई बेईमान है, कोई लड़ाई झगड़ा वाला है, किस उपलब्धियों में अंतर होता है। व्यक्तित्व के अन्य गुण भी होते हैं। कोई जो है कारपेंटर बनने में इंटरेस्ट रखता है, इस बच्चे को देखो और इसमें देखो पर कितना अंतर है, है ना, इस बच्चे को देखो, इस बच्चे को, तो इनमें कितना अंतर देखने को मिल रहा है। ये क्या है, इनका रंग रूप में प्रॉपर उचित मात्रा में हमें अंतर देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से व्यक्तिगत भिन्नता होती है। संसार में कोई भी दो व्यक्ति, क्या संसार में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो किसी दूसरे व्यक्ति से पूर्ण रूप से मिलता जुलता हो, किसी दूसरे व्यक्ति से पूरी तरीके से मिलता जुलता हो, ऐसा कोई नहीं है। एक परिवार में एक ही माता पिता के दो पुत्र या जुड़वा भाई बहनों में समानता नहीं होती। व्यक्तिगत भेद के अंतर्गत व्यक्ति की शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक तथा सामाजिक विशेषताओं पर ध्यान दिया जाता है। किस पर ध्यान दिया जाता है, पॉइंट ध्यान दीजिए। व्यक्तिगत भेद के अंतर क्या होता है, जो हम अंतर देखते हैं उसमें एक तो शारीरिक अंतर देखते हैं कि शरीर में कितना अंतर है, ठीक है, मानसिक योग्यता में अंतर होता है, किसी की योग्यता अधिक है, किसी की कम है, संवेगात्मक तौर पर देखते हैं और सामाजिक तौर पर भी उसको देखा जाता है, और इन्हीं विशेषताओं के आधार पर वो एक विशेष व्यक्ति बन जाता है। अब इस व्यक्तिगत भेद को लेकर के कुछ परिभाषाएं हैं। स्किनर के अकॉर्डिंग क्या कहा गया है, व्यक्तिगत भिन्नताओं से हमारा तात्पर्य व्यक्तित्व के उन सभी पहलुओं से है जिनका मापन और मूल्यांकन किया जा सकता है। यानी कि जो भी व्यक्ति के अंदर व्यक्तिगत भिन्नताएं हैं, उनका शारीरिक कितना उनका शरीर है, ठीक है, उनकी योग्यता कितनी है, आईक्यू लेवल कितना है, ये सब चीज़ें मापी जा सकती हैं जिनका हम मापन और मूल्यांकन कर सकते हैं। जेम्स ड्रेवर कहते हैं कोई व्यक्ति अपने समूह के शारीरिक और मानसिक गुणों के औसत से जितनी भिन्नता रखता है उसे व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। टॉयलर के अकॉर्डिंग कहा गया है शरीर के रंग, रूप, आकार, कार्य, गति, बुद्धि, ज्ञान, उपलब्धि, रुचि, अभिरुचि आदि लक्षणों में पाई जाने वाली जो भिन्नता होती है उसी को व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। टायलर की परिभाषा बहुत अच्छी है, आप इसको रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, कक्षा कक्ष परिस्थितियों में व्यक्तिगत भिन्नता। देखिए देखिए Individual differences in classroom situations, कक्षा कक्ष परिस्थितियों में व्यक्तिगत भिन्नताएं, जो क्लासरूम में कैसे जो व्यक्तिगत भिन्नता होती है उसको हम कैसे देख सकते हैं।
जहां तक व्यक्तिगत भिन्नता का प्रश्न है तो व्यक्ति के जीवन में भिन्न भिन्न क्षेत्रों में व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है, परंतु अगर कक्षा कक्ष परिस्थितियों में व्याप्त व्यक्तिगत भिन्नता को देखें तो इसे निम्न रूप में देखा जा सकता है। क्लास में क्या होता है, बच्चे में शैक्षिक योग्यता अलग होती है, बुद्धि में भिन्नता होती है। कोई कोई जो है कि एक बार समझा दो बहुत जल्दी उसको समझ में आ जाता है, दूसरे बच्चे को चार बार समझाओ तब भी उसको समझ में नहीं आ रहा है। अचीवमेंट लेवल यानी कि उपलब्धि में भिन्नता होती है, लैंगिक भिन्नता तो होती ही है, गर्ल्स भी होते हैं बॉयज़ भी होते हैं, और इंटरेस्ट सबका अलग अलग होता है, क्षमता में डिफरेंस होता है। भाषा विकास में किसी में लैंग्वेज डेवलपमेंट जल्दी हो गया, किसी बालक में लैंग्वेज डेवलपमेंट बाद में हो रहा है, धीरे हो रहा है। विशिष्ट योग्यताओं में भिन्नता होती है, गत्यात्मक योग्यताओं में भिन्नता देखने को मिलती है। कहाँ? क्लासरूम में। शैक्षिक योग्यता या बुद्धि में भिन्नता की अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखिए, अक्सर कक्षा कक्ष में देखा जाता है कि शिक्षक के द्वारा पढ़ाई जा रही विषय वस्तु कुछ छात्र आसानी से समझ लेते हैं, परंतु कुछ छात्रों को इसे बार बार समझना पड़ता है या बार बार समझाना पड़ता है। इसका कारण क्या है? उनके बुद्धि में भिन्नता होना। उनकी बुद्धि में भिन्नता है, इसी वजह से क्या होता है कि चीज़ें बच्चों को किसी को जल्दी समझ में आ रही है, किसी को देर में समझ में आ रही है। अलग अलग उम्र के व्यक्तियों के मानसिक विकास में तो अंतर होता ही है, साथ ही साथ एक ही उम्र के बालकों के मेंटल डेवलपमेंट में विशेषकर उनके बुद्धि स्तर, जो उनका इंटेलिजेंस लेवल होता है, उसमें अंतर देखने को मिलता है। कोई व्यक्ति प्रतिभा, कोई बालक प्रतिभाशाली है, कोई अधिक बुद्धिमान है, कोई कम बुद्धिमान है, कोई मूर्ख होता है, ठीक है। तो और मानसिक भिन्नता को समझने के लिए बुद्धि परीक्षाओं की सहायता से बुद्धि लब्धि भी निकाला जाता है, आईक्यू लेवल ज्ञात किया जाता है, ठीक है। और कुछ ही बच्चे ऐसे होते हैं जो प्रखर बुद्धि के, यानी कि जिनका बुद्धि लब्धि जो आईक्यू लेवल है वो 120 से ऊपर होता है। और उसी ढंग से कुछ ही व्यक्ति ऐसे होते हैं जो मंद बुद्धि के, यानी कि जिनका जो आईक्यू लेवल है वो 90 से नीचे होता है। ओके, अधिकतर छात्रों का जो आईक्यू लेवल होता है वो कितना होता है? अधिकतर छात्रों का जो आईक्यू लेवल होता है वो 100 से 110 के बीच में होता है, ठीक है। ये बात क्लियर हुई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। अचीवमेंट लेवल की बात की जाए तो देखिए, बालकों या छात्रों की बात करें तो उपलब्धि में भी जो यहाँ पे अचीवमेंट लेवल की बात हो रही है, उपलब्धि में भी कई कारणों से भिन्नता देखने को मिलती है। कुछ ऐसे भी बालक होते हैं जो अपनी बुद्धि योग्यता, जितना जितनी उनकी बुद्धि है वो अपनी बुद्धि योग्यता से भी अधिक ज्ञान अर्जन करने में सफल हो जाते हैं। क्यों? इसके पीछे प्रेरणा का योगदान होता है। बच्चे को हो सकता है अच्छी इंस्पिरेशन मिली हो, अच्छा मोटिवेशन मिला हो, तो जितनी उसकी योग्यता है वो उससे भी अधिक कर पा रहा है, ठीक है। तो बच्चों में क्या होता है कि उपलब्धि जो उनकी है, जो उनका अचीवमेंट है, उसमें भी डिफरेंस होता है।
एक ही उम्र, एक ही बुद्धि है, एक ही कक्षा में पढ़ने वाले बच्चे हैं, लेकिन छा, उनके छात्रों की क्या है, शैक्षिक उपलब्धियां भी हमेशा समान नहीं रहती। उसके पीछे उनका इंटरेस्ट होता है। किसी बच्चे का मान लीजिए इंग्लिश में इंटरेस्ट है, वो इंग्लिश में 50 में 48 नंबर ला रहा है, ठीक है, 48 बटे पचास उसके आ रहे हैं। कोई बच्चा है उसके इंग्लिश में जो है कि एक ही कक्षा में है, एक ही उम्र के हैं, लेकिन उसके पता लगे कि 20 ही नंबर आ रहे हैं इंग्लिश में, एक 48 लेके आ रहा है, एक 20 लेके आ रहा है। हो सकता है ये 20 वाला मैथ्स में जो है 48 ले आए 50 में से, और ये इंग्लिश वाला मैथ्स में जो है 15 ही ला पाए। तो ये अंतर देखने को मिलता है कि उसमें इंटरेस्ट का है कि मेरा इंटरेस्ट भाई इंग्लिश में नहीं है, मैथ्स में है, ठीक है। इसके पीछे मोटिवेशन भी होता है, आपको इंस्पिरेशन किस तरीके की मिली है, आपका, आपकी प्रैक्टिस कैसी है, आपका अभ्यास कैसा है। कोई है जो बहुत प्रैक्टिस करके जाता है विद्यालय, है ना, टेस्ट में, अपने एग्जाम में बहुत प्रैक्टिस करके जाता है, कोई सिर्फ एक बार पढ़ेगा बात खत्म, तो इसमें भी तो अंतर होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब लैंगिक भिन्नता की अगर यहाँ पे बात की जाए, देखिए स्त्रियों और पुरुषों में भी व्यक्तिगत भिन्नता देखने को मिलती है। लड़कियों का शारीरिक विकास लड़कों के शारीरिक विकास की अपेक्षा तीव्रता से होता है। लड़कियों का जो फिजिकल डेवलपमेंट होता है वो कंपैरिजन टू बॉयज, लड़कों के तुलना में क्या होता है, जल्दी होता है, तीव्रता से होता है, ठीक है। लड़कों का शरीर पेशीय, मस्कुलर और भारी होता है, जबकि लड़कियां कोमल अंगों वाली होती हैं। कोमलांगी का मतलब कोमल अंगों वाली, इनके जो पार्ट्स होते हैं गर्ल्स के डेलिकेट होते हैं, कोमल होते हैं, उनका शरीर कोमल होता है, मुलायम होता है और समान उम्र के लड़कों की अपेक्षा हल्का होता है। कोई लड़की 15 साल की है, लड़का भी 15 साल का है, तो यदि लड़का भी स्वस्थ है और लड़की भी स्वस्थ है तो उनका जो है लड़की का वजन कम रहेगा, लड़के का वजन ज़्यादा रहेगा। ये भिन्नता होती है। लड़कियों की आवाज़ में मधुरता होती है, है ना, लड़कियों की आवाज़ बड़ी कोमल, हल्की होती है, मधुर होती है, जबकि लड़कों की आवाज़ में कर्कशता की ध्वनि होती है। ऐसा कहा गया कि लड़कों की आवाज़ कर्कशता यानी कि कर, उसमें कर्कशता होती है, भारी आवाज़ होती है। इसी प्रकार यदि सीखने के क्षेत्र में देखा जाए तो लैंग्वेज जो पार्ट होता है उस पर लड़कियों के जो मार्क्स होते हैं वो लड़कों से अधिक होते हैं। और मैथमेटिक्स की अगर बात की जाए, लैंग्वेज की बात यहाँ पे जैसे इंग्लिश सब्जेक्ट है, हिंदी सब्जेक्ट है, इसमें लड़कियों के मार्क्स अच्छे होते हैं। मैथमेटिक्स की बात की जाए तो वहां पर लड़कों की पकड़ अच्छी होती है। मैथ्स में लड़कियां, ऐसा माना जाता है कि लड़कियों की पकड़ मैथ्स में कम होती है और हिंदी इंग्लिश में लड़के कमजोर होते हैं, ठीक है। वहीं पर अगर मेमोरी की बात की जाए, मेमोरी टेस्ट में भी लड़कियां अधिक नंबर गेन करती हैं। लड़कियों की जो मेमोरी होती है वो लड़कों से अधिक ज़्यादा पावरफुल होती है। ये डिफरेंस देखने को मिलता है। आइए आगे समझते हैं। अभिरुचि और अभिक्षमता में अंतर होता है।
छात्रों की अभिरुचि में भी स्पष्ट अंतर होता है। कुछ छात्रों का, कुछ छात्रों की अभिरुचि अंग्रेजी में अधिक होती है, कुछ छात्रों की अभिरुचि गणित में अधिक होती है, कोई छात्र संस्कृत पढ़ने में अधिक इंटरेस्ट रखता है तो कोई सामाजिक अध्ययन पढ़ने में इंटरेस्ट रखता है। इसी तरह किसी छात्र की खेलकूद में इंटरेस्ट होता है और किसी को संगीत में, घूमने फिरने में मजा आता है। छात्रों में इस भिन्नता का कारण उनकी अभिक्षमता है, उनका एप्टीट्यूड है। ठीक है, कुछ छात्रों में गाना गाने का जो एप्टीट्यूड है या उनका जो पोटेंशियलिटी है, जो अंतःशक्ति है वो अधिक होती है, तो कुछ छात्रों में जो यांत्रिक अभिक्षमता है वो अधिक डेवलप हो जाती है। इसी प्रकार कुछ छात्रों को मैथ्स सीखने की जो एप्टीट्यूड है वो अधिक होती है और कुछ छात्रों की जो संख्यात्मक अभिक्षमता होती है वो अधिक डेवलप हो, हो जाती है। तो ये तो ये जो है अंतर देखने को मिलता है। लैंग्वेज डेवलपमेंट में भिन्नता देखने को मिलती है, डिफरेंस इन लैंग्वेज डेवलपमेंट। इसका मतलब क्या है? देखिए, बालकों में व्यक्तिगत भिन्नता भाषा विकास के क्षेत्र में भी अधिक होती है। किसी बच्चे की लैंग्वेज जल्दी डेवलप हो जाती है, कोई लैंग्वेज के क्षेत्र में कम डेवलपमेंट हो पाता है। समान उम्र के बालकों में लिखने, बोलने और समझने की शक्ति में भिन्नता देखने को मिलती है। कुछ बालक चैप्टर को बहुत जल्दी समझ लेते हैं और कुछ बालक बेचारे देर से समझ पाते हैं। इसी कारण उनकी जो शैक्षिक उपलब्धि है उसमें भी सफल जो है भिन्नता देखने को मिलती है। विशिष्ट योग्यताओं में भिन्नता की अगर बात करें तो देखिए, विशिष्ट योग्यताओं में भिन्नता, विशिष्ट योग्यताओं के पॉइंट ऑफ व्यू से भी व्यक्तियों में भिन्नता पाई जाती है। कुछ बालक कला में, कुछ विज्ञान में, कुछ इतिहास में, तो कुछ भूगोल में और कुछ गणित में अधिक योग्य होते हैं। ये भी सत्य है कि सभी व्यक्तियों में विशिष्ट योग्यताएं नहीं होती डियर, सभी व्यक्तियों में विशिष्ट योग्यताएं नहीं होती, और जिनमें होती हैं उनमें मात्रा का अंतर अवश्य होता है। किसी में ज़्यादा होती हैं, किसी में कम होती हैं। उदाहरण के तौर पर अगर समझें तो सभी खिलाड़ी और डॉक्टर एक समान योग्य नहीं होते। प्लेयर्स तो क्रिकेट में प्लेयर्स तो बहुत हैं, लेकिन नाम कुछ ही लोगों का है। बस विराट कोहली को जानते हैं और माही को जानते हैं, रोहित शर्मा को जानते हैं, है ना, गिल को जानने लगे हैं। तो मतलब है तो प्लेयर्स तो बहुत हैं, लेकिन अगर किसी एक, अगर कोई कहे क्रिकेट के किसी एक प्लेयर का नाम बताओ तो आपको खट से आपके मुंह पे सीधा विराट कोहली आ जाएगा। उसके पीछे रीजन है, है ना, उसके अंदर कुछ विशेष योग्यता है, और भाई रोहित शर्मा में भी है, लेकिन दोनों में अंतर है। ये चीज़ है, एक समान नहीं होते। कोई डॉक्टर बहुत फेमस है, किसी को मोहल्ले वाले भी नहीं जानते शुद्ध, ना ही सभी इंजीनियर एक समान स्तर के होते हैं। ठीक है, ये अंतर देखने को मिलता है। गत्यात्मक योग्यताओं में difference in motor abilities. Motor abilities का मतलब यहाँ पे क्या है, कुछ व्यक्ति किसी कार्य को अधिक कुशलता के साथ और कुछ व्यक्ति कम कुशलता के साथ करते हैं। इसका कारण कि उनमें जो मोटर जो एबिलिटीज है उसमें डिफरेंस होता है।
मुझे लगता है ये आपने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया होगा। अब आप इसको बिना आंखें बंद करके आप जो है इसको लिख सकते हैं। कक्षा कक्ष परिस्थितियों में किस तरीके से व्यक्तिगत भिन्नता देखने को मिलती है। आगे बढ़ते हैं। अब जो हमारी इंडिविजुअल डिफरेंस है ये होता क्यों है, हमारे अंदर अं-, अंतर क्यों है, सब एक दूसरे से अलग क्यों है, सबकी योग्यता, क्षमता, बुद्धि, रुचि, इंटरेस्ट, स्किल, ये सब चीजें अलग क्यों हैं? What is the reason behind this, इसके पीछे क्या कारण है? आइए समझते हैं इसके पीछे क्या कारण है। इसके पीछे कारण है भैया, पहला तो वंशानुक्रम। वंशानुक्रम का मतलब जैसे गुण आपको आपके पिताजी से, माताजी से मिले हैं वैसे ही तो बनोगे, ठीक है। तो वंशानुक्रम पहला गुण हो जाता है। व्यक्तियों के शारीरिक, मानसिक और चारित्रिक विशेषताओं का प्रमुख कारण वंशानुक्रम है, है ना। आपका शारीरिक डेवलपमेंट कैसा है, आप मेंटली कैसे हैं, आप एवरेज बच्चे हैं, आप प्रतिभाशाली हैं, आप मंदबुद्धि हैं, आपका चरित्र कैसा है, ये डिपेंड करता है। पैतृक गुणों का संक्रमण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में होता रहता है। आपके जो परदादा थे उनके गुण आए दादाजी में, दादाजी के गुण आए पिताजी में, पिताजी के गुण आए आपके अंदर, आपके गुण जाएंगे अपने बच्चों के अंदर। ये जो है ट्रांसफर चलता रहता है, लेकिन मात्रा इनकी कम होती चली जाती है और इन्हीं कारण व्यक्ति में भिन्नता दिखाई देती है। उदाहरण के तौर पर समझते हैं, प्रायः तीव्र बुद्धि के जो माता-पिता की संतान होती है उसके वो तीव्र बुद्धि, और मंद बुद्धि के माता-पिता की संतानें भी मंद बुद्धि की हो जाती हैं। कभी-कभी एक ही माता-पिता की संतानों में भी भिन्नता दिखाई देती है। वे मानसिक शक्तियों, स्वभाव और अन्य गुणों में एक दूसरे से कुछ-कुछ भिन्न अवश्य होते हैं। ये वंशानुक्रम के कारण ही होता है। अब बात करते हैं एनवायरनमेंट की। एनवायरनमेंट का मतलब ये है कि जो जीन्स से जो गुण हमको मिले हैं पेरेंट्स से, वो किस एटमॉस्फेयर में हमारे गुण डेवलप हो रहे हैं, ठीक है। हमें घर परिवार में क्या सिखाया जा रहा है, हमारा समाज किस तरीके का है, हम किस प्रकार के माहौल में रह रहे हैं, विद्यालय में हमारे दोस्त कैसे हैं, ये इन सब चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। व्यक्तिगत भिन्नता का दूसरा कारण वातावरण है। वातावरण के अंतर्गत पारिवारिक, सामाजिक, भौगोलिक, सांस्कृतिक वातावरण का प्रभाव व्यक्ति पर पड़ता है। जैसे चाइना के लोग हैं, ठीक है, उनका फेस दूर से देख करके आप कह देंगे ये चाइना से आ रहा है। नेपाल के लोग हैं, ठीक है, हमारे बिल्कुल पड़ोस में नेपाल है, तो नेपाल के लोग हैं उनका फेस बिल्कुल अलग है, जबकि हमसे थोड़ी दूरी पर नेपाल के लोग रहते हैं। तो वो भौगोलिक स्थिति ऐसी है, ठीक है, जिस वजह से ये चेंजेस देखने को मिलते हैं।
तो सांस्कृतिक वातावरण का प्रभाव देखने को मिलता है। व्यक्ति जिस प्रकार के एटमॉस्फेयर में रहता है उसी के अनुसार उसका शारीरिक मानसिक विकास, उसका रहन सहन, उसका व्यवहार, आचार विचार, ये सब चीज़ों में बदलाव आ जाता है। ठीक है, जैसे जिस देश के वातावरण में ठंड की प्रधानता होती है, जहाँ ठंड ज़्यादा पड़ती है, जैसे इंग्लैंड है, अमेरिका है, रूस है, तो वहाँ के लोग बहुत फुर्तीले होते हैं। दूसरी तरफ गोरे भी होते हैं। वहीं पर जहाँ का उष्ण वातावरण है, उष्ण वातावरण में रहने वाले लोग बहुत आलसी होते हैं, उनकी त्वचा भी सांवली हो जाती है। उसी प्रकार अगर बालक ऐसे परिवार में आता है जिसका सामाजिक प्रतिष्ठा अधिक है और वो परिवार सामाजिक रूप से सबल है, तो उसका आचरण, चरित्र और व्यक्तित्व, शील गुण भी सामाजिक रूप से कम प्रतिष्ठित और कम दुर्बल परिवार के बालकों से भिन्न होंगे। इसी प्रकार आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, भौगोलिक कारकों का भी प्रभाव बालक के व्यक्तित्व में भिन्नता लाने का काम करता है। आयु और बुद्धि की अगर बात की जाए तो देखिए, बालक का शारीरिक शारीरिक विकास, मानसिक और संवेगात्मक विकास उसकी आयु के अकॉर्डिंग होता है। जिस हिसाब से आयु बढ़ती जाती है, आयु इस आयु के हिसाब से बुद्धि बढ़ती जाती है, इसलिए विभिन्न आयु के बालकों में अंतर दिखाई देता है। बुद्धि को जन्मजात क्षमता माना जाता है, फिर भी इस क्षमता का विकास आयु और पर्यावरण से संबंधित है। बुद्धि आपको मिली तो जन्मजात है, लेकिन जो है छः महीने का बच्चा जो है वो किताब नहीं पढ़ सकता, क्योंकि समय आने पर उसकी बुद्धि डेवलप होगी, फिर वो किताब पढ़ पाएगा। स्वास्थ्य की अगर बात करें तो इसका भी तो प्रभाव पड़ता है। शारीरिक स्वास्थ्य के कारण भी व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है। जो बच्चा कम बीमार पड़ता है, जन्म से ही हेल्दी रहता है, उसका डेवलपमेंट जल्दी होता है, अच्छा होता है, फुर्तीला भी होता है और उसका मेंटल डेवलपमेंट अच्छा होता है। वहीं पर दूसरा बालक जो बीमार रहता है या जन्म से ही है ना, बचपन से, तो उसका जो ग्रोथ है वो थोड़ा रुक जाती है। कुछ लोग स्वस्थ, हष्ट-पुष्ट और कुछ साधारण और दुर्बल होते हैं, इसलिए उनमें शारीरिक शक्ति और कार्यक्षमता में भी भिन्नता पाई जाती है। तो स्वस्थ बालक जो है वो हमेशा फुर्तीला होगा और वो उसका डेवलपमेंट भी अच्छा होगा, क्योंकि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का विकास होता है। शिक्षा एवं आर्थिक दशा की अगर बात करें तो शिक्षा के द्वारा व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है, यानी कि उसका मानसिक विकास, शारीरिक विकास, आध्यात्मिक विकास, राजनीतिक विकास, सामाजिक विकास, भावनात्मक विकास, संवेगात्मक विकास, हर तरीके का विकास होता है और वह शिष्ट, गंभीर और विचारशील बनता है। शिक्षा ही उसे अशिक्षित और अपशिष्ट व्यक्ति से अलग बना देती है। परिवार की आर्थिक स्थिति में भी शारीरिक, शैक्षिक, भावात्मक और सामाजिक विकास को प्रभावित करती है। समझिए, परिवार की जो आर्थिक स्थिति होती है, परिवार की आर्थिक स्थिति कैसी है, इसका फर्क पड़ता है शारीरिक डेवलपमेंट पर, शैक्षिक डेवलपमेंट पर, भावात्मक, सामाजिक डेवलपमेंट पर। यदि परिवार की स्थिति ठीक नहीं है परिवार गरीब है, समय से खाना नहीं मिल पाता बेचारों को, है ना, दो रोटी के लिए भागना पड़ता है, तो हो सकता है कि उस घर का बालक चोर चक्का हो जाए, लुटेरा हो जाए। क्यों? क्योंकि उसकी आर्थिक कंडीशन इस तरीके की है कि वो मजबूर है चोरी करने पर। ठीक है, ये फर्क पड़ सकता है। और आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है पृष्ठभूमि, बैकग्राउंड। बालक के संवेगात्मक, सामाजिक, नैतिक, सौंदर्यात्मक विकास पर उसके परिवार और समाज का प्रभाव पड़ता है। यदि बालक सामाजिक रूप से सम, जो है अच्छा है, समाज में उसको इज्जत मिलती है, तो जाहिर सी बात है उसने इस प्रकार के गुण अपने पेरेंट्स से सीखे होंगे, उस पेरे, उनके पेरेंट्स को भी समाज में इज्जत मिलती होगी, बच्चा भी उस चीज़ों को अपना रहा है। ठीक, पारिवारिक और सामाजिक पृष्ठभूमि, यानी कि तुम्हारे परिवार का बैकग्राउंड क्या है, पहले तुम्हारे परिवार के लोग कैसे थे, इन सब चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। ठीक है, अगला है हमारा संवेगों का प्रभाव, संवेगों का इम्पैक्ट ऑफ इमोशंस। प्यारे दोस्तों, क्लास बहुत अच्छे समझाने का प्रयास किया है और I hope आपको पसंद भी आई होगी। और नोट्स के लिए आप हमें जो नंबर आप यहाँ देख पा रहे हैं इस पर फटाफट मैसेज करके आप नोट्स ले लीजिए। लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज, तीन यूनिवर्सिटीज़ के लिए कंप्लीट नोट्स अवेलेबल हैं। संवेगों का प्रभाव भी तो पड़ता है भैया, संवेगों के प्रभाव के कारण भी क्या होता है, आ, अंतर आता है हमारे Individual Differences में। संवेगों के कारण भी व्यक्ति में भिन्नता दिखाई देती है। विभिन्न संवेगों के कारण ही कोई व्यक्ति क्रोधी हो जाता है, कोई लड़ाकू है, कोई कठोर दिखाई देता है, जबकि दूसरा व्यक्ति हंसमुख है, शांतिप्रिय है और दयालु होता है, क्योंकि उसके अंदर इस तरीके के संवेग हैं। इस प्रकार व्यक्तिगत भिन्नता पर सांवेगिक तत्वों का भी प्रभाव देखने को मिलता है। ठीक है, अब इसके बाद जो चैप्टर फाइव रहेगा उसमें आएगा हमारा शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था। ठीक है, ये जो शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, ये हम नेक्स्ट क्लास में समझ लेंगे। आज हमने क्या समझा, एक बार इसको रिपीट मारिए। व्यक्तिगत भिन्नता के पीछे कारण क्या होते हैं? वंशानुक्रम होता है, वातावरण होता है, आयु और बुद्धि का फर्क पड़ता है। यदि बच्चा हमेशा स्वस्थ रहता है तो डेवलपमेंट अच्छा होगा। शिक्षा और आर्थिक दशा का भी प्रभाव पड़ता है। यदि बालक शिक्षित नहीं है तब भी वो उल्टे सीधे काम करेगा। परिवार का बैकग्राउंड कैसा है, संवेगों का, संवेगों का भी प्रभाव पड़ता है। ठीक है, इसके बाद हम लोग पहुंचेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much.